एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं class 6 की आपकी हिंदी की worksheet नंबर 35। डेट है आपकी 11 February 2021। आज की worksheet का चैप्टर है आपका टिकट एल्बम, भाग 7 है ये आपका। स्टार्ट करते हैं। पिछले कार्यपत्रक में यानी लास्ट worksheet में हमने पढ़ा कि राजप्पा को समझते देर नहीं लगी कि अब उस पर शक करने लगे हैं, कि सभी लोग क्या करने लगे, उसके ऊपर शक करने लगे। क्यों? क्योंकि जो राजप्पा है उसने नागराजन का एल्बम चुराया हुआ होता है। घबराहट में उसने एल्बम को अंगीठी में डाल दिया। एल्बम को जलता देख राजप्पा की आंखों में आंसू आ गए। उसके बाद जब वो बहुत ज़्यादा डर जाता है तो उसने क्या किया था, अब उस एल्बम को अंगीठी में डाल दिया था, यानी उसको जला दिया था। और इसके बाद उसको बहुत अफसोस हुआ था, वो बहुत रोया था। तभी अम्मा की आवाज़ आई, जल्दी से आ तो नहाकर, नागराजन तुझसे तुझे ढूंढता हुआ आया है। राजप्पा ने निक्कर उतार दी और गीला तौलिया लपेट कर बाहर आ गया। कपड़े बदलकर वह ऊपर गया। तो तभी अम्मा की आवाज़ आती है कि नागराजन जिसका एल्बम था वो उससे मिलने हुए आया हुआ होता है। ठीक है, नागराजन कुर्सी पर बैठा हुआ था, उसे देखते ही बोला, मेरा एल्बम खो गया है यार। और जैसे ही राजप्पा को देखता है नागराजन, वो कहता है, यार मेरा एल्बम खो गया है। उसका चेहरा उतरा हुआ था, यानी जो नागराजन था वो बहुत ज़्यादा उदास होता है, ऐसा लगता है उसको देखकर जैसे कि वो काफ़ी रोकर आया हुआ था शायद। कहाँ रखा था तुमने? फिर राजप्पा उससे पूछता है कि कहाँ रखा था तुमने। राजप्पा को तो पता ही था, लेकिन फिर भी वो ऊपर से पूछता है उससे। तो वो बताता है कि शायद दराज में। शहर, शहर से लौटा तो गायब। वो बताता है कि जब मैं शहर से लौटा तो वो वहाँ से गायब था। नागराजन की आंखों में आंसू आ गए। राजप्पा से चेहरा बचाकर उसने आंखें पोंछ ली। रो मत यार, वो कहता है कि नहीं नहीं यार रो मत। जो राजप-, राजप्पा होता है वो नागराजन को समझाता है। राजप्पा ने उसे पुचकारा, वह फफक फफक कर रो दिया, लेकिन जितना भी राजप्पा उसे चुप करवाने की कोशिश करता है वो और ज़्यादा रोने लगता है। राजप्पा झट नीचे उतर, उतर गया। एक मिनट में वह नागराजन के सामने था। तो राजप्पा जल्दी से नीचे जाता है और तुरंत ऊपर आ जाता है एक मिनट के अंदर में। उसके हाथ में उसका एल्बम था, यानी राजप्पा के हाथ में राजप्पा का एल्बम था जो कि उसने बहुत अपनी मेहनत से बनाया हुआ था। लो यह मेरा एल्बम। जो राजप्पा है वो अपना एल्बम नागराजन को देने लगता है। अब इसे तुम रख, तुम रख, ऐसे दे, ऐसे क्यों देख रहे हो? वो कहता है कि इसे तुम रख लो। और जो नागराजन होता है वो उसको देख रहा होता है कि ये क्या कर रहा है ये। तो वो कहता है कि ऐसे क्यों देख रहे हो, मजाक नहीं कर रहा, सच कहता हूँ, इसे अब तुम रख लो। बहला रहे हो यार। नागराजन कहता है कि मेरा एल्बम खो गया, इस वजह से तुम मुझे बहला रहे हो। तो नागराजन को जैसे यकीन नहीं आया, नहीं यार सचमुच तुमको दे रहा हूँ। तो राजप्पा कहता है कि नहीं नहीं मैं सच में तुमको अपना एल्बम दे रहा हूँ, रख लो। राजप्पा भला अपना एल्बम दे दे, कैसा चमत्कार है, क्योंकि जो राजप्पा था वो अपना एल्बम किसी को नहीं देता था। बहुत बड़ी बात थी कि वो नागराजन को अपना एल्बम दे रहा है।
नागराजन को अब भी यकीन नहीं आ रहा था, पर राजप्पा अपनी बात बार बार दोहरा दोहरा रहा था, यानी वो बार बार कह रहा था कि नहीं नहीं तुम रख लो, तुम रख लो। उसका गला भर आया। ठीक है मैं इसे रख लेता हूँ, पर तुम क्या करोगे? मुझे नहीं चाहिए। क्यों, तुम्हें एक भी टिकट नहीं चाहिए? राजप्पा जो है वो कहता है कि नहीं तुम रख लो। तो राग नागराजन पूछता है क्यों तुम्हें एक भी टिकट नहीं चाहिए? तो वो कहता है कि नहीं मुझे नहीं चाहिए, ठीक है तुम रख लो इसे। और उसके बाद वो अपना एल्बम उसको दे देता है, ठीक है। नहीं पर तुम कैसे रहोगे बगैर किसी टिकट के? वो कहता है नागराजन कि तुम बिना किसी टिकट के कैसे रहोगे, तुम्हें तो इतना पसंद है, तुम्हें तो इसकी कलेक्शंस इतनी अच्छी लगती है, ठीक है, रोता क्यों है यार, ले इस एल्बम को तू ही रख ले, इतनी मेहनत की है तूने। तो नागराजन कहता है कि नहीं नहीं तू रो मत, तू रख ले ये एल्बम, क्योंकि तूने बहुत मेहनत की है इस एल्बम को बनाने के लिए। तो वो कहता है राजप्पा नहीं तुम रख लो, दोनों यही कर रहे होते कि तुम रख लो तुम रख लो, ठीक है, लेकर चले जाओ, जाओ चले जाओ। तो फिर राजप्पा बहुत चिल्ला चिल्ला कर और रोते रोते बोलता है कि नहीं तुम इस एल्बम को लेके चले जाओ। वह चीखा और फूट फूट कर रो दिया। नागराजन की समझ में कुछ नहीं आया, वह एल्बम लेकर नीचे उतर गया। अब राजप्पा इतना ज़्यादा रोने लगता है उसके सामने, वो देने लगता है ज़बरदस्ती एल्बम कि नागराजन को कुछ समझ में नहीं आता है। जो राजप्पा है वो जब एल्बम देने लगता है तो नागराजन को कुछ समझ में नहीं आता है, फिर वो उसे रख लेता है और नीचे जाने लगता है। तभी कमीज में आंखें पोंछता हुआ राजप्पा भी नीचे उतर आया। दोनों साथ साथ दरवाजे तक गए। बहुत बहुत धन्यवाद, मैं घर चलूँ। नागराजन सीढ़ियाँ उतरने लगा। उसके बाद राजप्पा जो राजप्पा है वो उसको छोड़ने आता है नागराजन को। तो नागराजन कहता है कि बहुत बहुत धन्यवाद, मैं अब चलता हूँ। तो वो कहता है राजप्पा सुनो राजू, राजप्पा ने पुकारा। नागराजन ने उसे पलट कर देखा। एल्बम दे दो, मैं आज रात जी भर कर इसे देखना चाहता हूँ, कल सुबह तुम्हें दे दूँगा। तो राजप्पा कहता है कि तुम आज रात के लिए मुझे ये एल्बम दे दो, आज मैं जी भर कर देख लूँगा और कल तुम्हें दे दूँगा। तो नागराजन ने उसे एल्बम लौटा दिया और चला गया। तो नागराजन उसे उसका एल्बम लौटा देता है और वहाँ से चला जाता है। राजप्पा ऊपर आया, उसने दरवाज़ा बंद कर लिया और एल्बम को छाती से लगाकर फूट फूट कर रो दिया। उसके बाद राजप्पा ऊपर जाता है अपने कमरे में और खूब रोता है अपने एल्बम को पकड़ कर, ठीक है, क्योंकि राजप्पा को बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा होता है क्योंकि उसने नागराजन का एल्बम एक तो जला दिया था, ठीक है, अब वो अपना एल्बम नागराजन को दे रहा है तो उसको इतना ज़्यादा बुरा लग रहा था क्योंकि उसके बहुत करीब था वो एल्बम, उसको बहुत ज़्यादा टिकट एल्बम पसंद था, ठीक है, तो उसको देते हुए बहुत ज़्यादा बुरा लग रहा था, इसीलिए वो फूट फूट के रोने लगता है, ठीक है। उसके बाद आपके क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, कहानी के अंत में नागराजन और राजप्पा दोनों रोते हैं, दोनों के रोने में क्या अंतर था सोच कर लिखिए। तो इसका आंसर होगा आपका कि नागराजन अपने एल्बम के खो जाने के कारण रोता रो रहा था, बल्कि राजप्पा ने चोरी की थी जिसका उसे बहुत अधिक अफसोस था तथा अंत में उसने अपना बनाया हुआ एल्बम नागराजन को दे दिया था जिससे उसे बहुत दुख हुआ और वह फूट फूट कर रोने लगा, ठीक है। क्वेश्चन सेकंड है आपका कि राजप्पा टिकट एल्बम जलाए जाने की बात नागराजन को क्यों नहीं कह पाता है। तो इसका आंसर होगा कि राजप्पा एल्बम के जलाए जाने की बात नागराजन को नहीं कह पाता क्योंकि इससे उसका विश्वास टूट जाता। अगर वो बता देता तो शायद जो नागराजन है उसका विश्वास टूट जाता, अगर कह देता तो उसे सब भला बुरा कहते और नागराजन उससे लड़ भी सकता था। तो शायद ऐसा हो सकता था कि नागराजन उससे लड़ने लगता कि क्यों तुमने मेरा टिकट एल्बम जलाया या कुछ भी, ठीक है। क्वेश्चन थर्ड है आपका कि अगर राजप्पा एल्बम जलाने की बात कह देता तो कहानी का अंत कैसा होता, सोच कर लिखिए। तो इसका आंसर होगा कि अगर राजप्पा एल्बम जलाए जाने की बात नागराजन को कहता तो नागराजन उसे ईर्ष्यालु और चोर समझता, ठीक है, कि तुम बहुत ज़्यादा ईर्ष्यालु हो, बहुत ज़्यादा मतलब ऐसे चिढ़ने वाले हो और तुम चोर हो क्योंकि तुमने मेरा एल्बम चुराया, और दोनों में शत्रुता यानी दुश्मनी हो जाती। नागराजन उससे लड़ नागराजन उससे लड़ सकता था, उसे माता पिता से डांट भी सुननी पड़ती। हो सकता है नागराजन स्कूल में भी सबको बता देता और राजप्पा राजप्पा को शर्मिंदगी झेलनी पड़ती, ठीक है। तो ऐसा हो सकता था कि सबको पता चल जाता कि राजप्पा ने चोरी की है और जिसके बाद राजप्पा को बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी झेलनी पड़े, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर है आपका, कुछ कहानियाँ सुखांत होती हैं और कुछ कहानियाँ दुखांत होती है। इस कहानी के अंत को तुम दुखांत मानोगे या सुखांत, बताओ। तो कुछ कहानियाँ ऐसी होती हैं जिन्हें पढ़ के हमें बहुत अच्छा लगता है और कुछ कहानियाँ ऐसी होती हैं जिन्हें पढ़ के हमें दुख होता है। तो इस कहानी को आप क्या कहना चाहेंगे? तो कहानियाँ प्रायः आमतौर पर सुखांत और दुखांत दो प्रकार की होती हैं। ऐसी कहानियाँ जिसका अंत सुखद होता है यानी अच्छा होता है उसे सुखांत हम कहते हैं, वो सुखांत कहलाती है। और जिन कहानियों का अंत किसी दुखद घटना से होता है वह दुखांत कहलाती है। इस कहानी का अंत राजप्पा के फूट फूट कर रोने से होता है, यह कहानी दुखांत है, ठीक है, क्योंकि दोनों ही बच्चे रो रहे होते हैं लास्ट में और राजप्पा लास्ट में तो बहुत ज़्यादा रो रहा होता है, इसीलिए हम इस कहानी को दुखांत कहेंगे। ओके, तो ये थी आज की आपकी worksheet. आई होप आपको अच्छी लगी हो। Thank you so much.